किस तरह से आप लोग अगर आपको इस तरह से पूरा एक page याद करना है तो किस तरह से आप लोग उसे याद करेंगे सबसे पहले आप लोग को क्या करना है कि जो tough words हैं उनको underline कर लेना है तो आप लोग यहां से अगर पढ़ना शुरू करते हैं तो चलिए सबसे पहले इसे पढ़ना ही शुरू कर लेते हैं Why do most celebrity writers despise being interviewed? तो यहां पर मेरे हिसाब से यह जो word है आप लोगों के लिए थोड़ा सा tough होगा जिसे despise हो गया, consider हो गया, intrusion हो गया आपका और immoral, offensive इस तरह के जो words हैं यह आप लोगों को पहले underline कर लेने हैं तो meaning में आप लोगों को बाद में होता हूँगा पहले आप लोग इन words की meaning लिख लिजिए despise means होता hate, किसी से घ्रना करना consider का simple meaning है think तो जब भी आप लोगों को think लिखना हो अपनी answer में तो आप consider word को ही लिखें तो writing में आपको ज़्यादा marks मिलेंगे या इसका जो weight is है वो ज़्यादा है intrusion means होता है to disturb someone और किसी की life में हम दखलंदा जी इसको बोल सकते हैं ठीक है तो intrusion का क्या हो जाएगा आपका दखलंदा जी कहना आगे चलते हैं immoral and offensive immoral का हो जाएगा unethic means जो unethic नहीं है सही नहीं है ठीक है आप क्या बोल सकते हैं जो सही नहीं है उसे हम क्या कहेंगे unethic कहते हैं offensive थोड़ा सा aggressive aggression उसमें होता है और dimnish dimnish means होता है to show or to make someone less किसी को क्या कर लेना कम दिखाना means अगर मैं किसी का interview ले रहा हूं तो यहां पर celebrity यह सोचते हैं कि उन्हें interview से घिर्णा है इसलिए है कि उन्हें लगता है कि दूसरा उन्हें क्या कर रहा है कम आ कर रहा है कम दिखा रहा है तो इतने words आप लोगों को याद हो जाने चाहिए तो यहां पर मैंने आप लोगों के लिए यह words लिखे भी है अभी मैं सिर्फ इतने words से आपका यह पूरा page किस तरह से आप लोग लिख सकते हैं वह आप लोगों को बताऊंगा आगे चलते हैं how is number two equals non-fictional writing style different from academic writing style तो यहां पर दो चीज़े आप लोगों को पूछी जा रही है non-fictional writing पूछी जा रही है और दूसरा पूछा जा रहा है academic writing तो अगर हम non-fictional writing की बात करें इसमें हम पूरा पहले पढ़ लेते हैं number two equals non-fictional writing style has a certain playful narrative and personal quality about it and where is his academic writing is depersonalized and often dry and boring तो यहां पर एक word आया है आपका depersonalized इसका मतलब होता है कि किसी एक आदमी के बारे में नहीं लिखता है academic writing क्या है depersonalized है और जो non-writing style है वो कैसा है playful है narrative है and personal quality उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगे जबकि जो academic writing है वो कैसी है dry and boring तो आप लोगों के लिए यहां पर मैंने notes बनाए है तो आप लोग यहां पर देख सकते है academic कैसी है depersonalized है और साथी साथ और dry भी है और साथ में वो boring भी उन्होंने बोल रहा है उसको ठीक है आगे चलते हैं इसमें long answer में आ जाते है interviews and unwarranted intuition in the lives of others elucidate with reference to the interview यहां पर एक word आया है elucidate और आप लोग इससे क्या हो जाते हैं कई बार समझी नहीं आता है elucidate क्या होता है तो इसका simple meaning है explain इन 3-4 word को आप लोग याद रख लीजिए इससे आप लोगों को जो question paper होगा उसमें आसानी रहेगी समझने में तो describe आ स questions होंगे उनमें ये 3-4 word आप लोगों देखने को मिलेंगे explain मिल सकता है describe मिल सकता है elucidate मिल सकता है इसके अलावा एक word होता है एक जो phrase होता है do you think और इसी को इसी तरह से दूसरी तरह से भी पूछा जाता है what do you think तो question में अगर इस तरह से पूछा जा रहा है तो कहने का मतल देखने है तो ये 4-6 word है याद रख लिए describe मिल सकता वर्डन करना explain मिल सकता है व्यक्या करना elucidate मिल सकता है example के साथ में समझाना या उसको बढ़ा बढ़ा चड़ा के बताना अगे do you think कि आपको समझ आप क्या सोचते हैं ठीक है what do you think आप क्या सोचते हैं do you think क्या सोचते हैं तो ये तोड़ा सा एक जैसा इसका means sound हो गया है तो आप लोग इसे याद कर लिजे इतने आप लोगों को याद कर लेना है अब चलते हैं यहाँ पर interviews are common features in journalism journalism पत्रकारिदा most celebrities consider consider मैं उपर आप लोगों बता चुका हूँ them as an unnecessary intuition बी मैं आप लोगों बता चुका हूँ अब वो क्या मानते हैं interview को क्या क्या चीजे मानी जाता है क्या क्या चीजे माना जाता है तो ये हो गया आपका a horror of interview an ordeal so ordeal क्या होता है ordeal means होता है एक कठिन परिक्षा या बोल सकते है अगनी परिक्षा नों के tough exam so ordeal माना जाता है thumbprints on windpipe thumbprints on windpipe का मतलब होता है गला दबा देना या हम दूसरे उसमें बोलें word में तो चोक आप क्या कर लेंगे इसे लेख लेंगे चोक ठीक है ये दो तीन चीजे याद रखने है आपको supremely serviceable medium of communication और ये एक क्या है communication का medium भी है vivid impression on our contemporaries the interviewers hold a position of unprecedented power and influence अब देखे जो interviewer है उसकी जो power हो जाती है वो कैसी वो powerful है unprecedented power and influence की उसकी power हो जाती है जाने का मतलब यह है कि एक आदमी है और उसका दूसरा क्या किया जा रहा है interview ले रहा है ये आदमी क्या कर रहा है interview ले रहा है तो अब इसके पास क्या हो गई है power आ गई है influence आ गया है कि जो इसको पूरी तरह से क्या कर सकता है कुछ भी चीज़े पूछ सकता है कि जैसे आप लोगों ने भी देखा होगा interview में कई बार इस तरह के personal question पूछ लिए जाते तो इसलिए intuition कहा हुआ है यहाँ पे देखिए intuition in their lives अब आपको यह सब लिखना है तो लिखना कैसे है इसी तरीके से आप बहुत को जरूरी नहीं है कि जैसी language यहाँ पर लिखी वी आपको इसी language में लिखना है अगर आप इतना टफ नहीं लिख पा रहे हैं तो आप यह सारी चीज़ें यूज कर सकते हैं अब देखिए पह आपका यहां से most celebrity writers despise being interviewed as as या because आप जो भी आपको लिखना है because भी आप लोग यहां पर लिख सकते हैं ठीक है because they consider it as an undesirable intuition into their personal lives तो यहां से आप इसको ले लेते हैं तो आप लोगों को क्या कर लेना है सिर्फ इतना लिख लेना है they consider it they consider it लिख लिए क्या consider करते हैं they consider it intrusion in their life अब इसके आगे फिर से consider वर्ड को आप repeat नहीं करेंगे and they think और क्या लिख लेंगे यहां से आप लिख लेंगे and they think it immoral and offensive फिर आगे लिख सकते हैं आप it it is considered that it is considered that it dimnish it dimnish them तो आपका पूरा answer क्या हो जाएगा इसमें आजाएगा ठीक है एक दो phrases जो यह है they consider it and they think it and it is considered that it is considered that it dimnish them अगर आप it is considered that को हटाना चाहते हैं तो simply and लगा दीजिए यहां पर तो यह इस तरह से हो जाएगा they consider they consider it as intrusion in their life and in their lives and they think it immoral offensive and it dimnish them तो पूरा आपका answer आजाएगा अब यहां पर आ जाते हैं second जो आपका question था how is Umberto Eco's non-fictional writing style different from academic writing style तो आप लोगों को लिखना है Umberto Eco's तो यह तो आपको उसी में मिल जाएगा Umberto Eco यह कर लिजे Umberto Eco's non-fictional style is तो आप लोगों को easy हो जाएगा अगर आप इसे थोड़ी देर practice करेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा Umberto Eco's non-fictional style is playful narrative and personal quality अब आजाएगे इसमें next line में आपको लिखना है and his academic style is देखें यहाँ पर हमने क्या लगा है style is playful narrative and personal qualities of personal qualities होगा but आप लिख सकते हैं इसको इस तरह से and academic style is depersonalized dry and boring बस तो अगर आपको यह word याद है तो आपको इतना ही add करना Umberto Eco's non-fictional style is playful narrative and personal quality and academic style is depersonalized dry and boring अब आजाते हैं थर्ड वाले में थर्ड वाले में आपको बस इस लगाना है interview is horror, interview is ordeal and interview is thumbprint on windpipe, interview is medium of communication so सब में आप इस लगा के बना सकते हैं अपने sentences अब उनको थोड़ा सा और अच्छा अगर आपको करना है तो आप यहां से help ले सकते हैं a horror of interview, intrusion in their life यह तो हमने फर्स्ट वाले उसमें भी पढ़ा ही था यहां पे भी आप interview क्या था आपका, क्या सोचते हैं intrusion यह वाला word आप लोगों को याद हो जाएगा intrusion, interview is horror, interview is intrusion और सीदे सीदे इस तरह से लिख सकते हैं interview is considered, अब आपको थोड़ा सा अगर इसको और अच्छा अपना बनाना है answer तो आप इस तरह से is horror की जगए, interview is considered as horror and intrusion अब यहां तक आप लोगों ने लिख लिया, अगर आप लोगों को इसमें और एड़ करना है intrusion in their life, in their lives या in someone's life कर सकते हैं आप इसको interview is an ordeal to people and interview is medium of communication तो इस तरह से आपके पूरे sentences बनते हुए चले जाएंगे, जैसे अगर हम इसको पूरा अगर यहां से लिख रहे हैं यहां पर देखिए, interview is an unwarranted intrusion in the lives of others तो यहां से आप लोग सोच सकते हैं, celebrities consider them जो उपर हमने लिखा था तो इस तरह से आप अपना answer क्या कर सकते हैं, पूरा बना सकते हैं यह जो words हैं, इन्हें अच्छी तरीकी से आप practice कीजिए, कल हम एक नया chapter लेंगे और उसके 3-4 questions हम क्या करेंगे, complete करेंगे और इसी तरह से याद करनी के कोशिश करेंगे अगर आप लोगों को पसंद आया हो, तो आप comment box में लिख सकते हैं नेक्स चेप्टर का name जो के आपको tough लगता हो, मिलते हैं अकले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care करेंगे